नमस्कार, आप देख रहे हैं Vindhya टाइम्स और मैं हूं आपके साथ अभिलाष। Madhya Pradesh के भिंड जिले से एक हास्यास्पद मामला सामने आया है, जहां आपको बता दें बीते दिनों मंदिर से शनिदेव की मूर्ति चोरी हो गई थी, जिस पर श्रद्धालुओं और मंदिर ट्रस्ट द्वारा मूर्ति की गुमशुदगी के संबंध में पुलिस को सूचना दी गई। पुलिस ने कड़ी मशक्कत के बाद मूर्ति खोज तो ली, पर वह मूर्ति शनिदेव की जगह यमराज की निकल गई, जिसके बाद श्रद्धालुओं और मंदिर ट्रस्ट ने मूर्ति लेने से इनकार कर दिया। जिसके बारे में मंदिर ट्रस्ट से जुड़े हुए लोगों का कहना था कि पुलिस जो मूर्ति खोज कर लाई है वह मूर्ति यमराज की है, जिसमें वह भैंसे पर सवार हैं और किसी भी धार्मिक ग्रंथ में ऐसा उल्लेख नहीं है कि शनिदेव भैंसे पर सवार हों। अब लोगों का कहना था कि भिंड पुलिस को यमराज और शनिदेव में अंतर नहीं पता है। पुलिस यमराज को शनिदेव बताकर दूसरी मूर्ति मंदिर ट्रस्ट को देना चाहती है और ट्रस्ट के लोगों ने मूर्ति यमराज की बताकर लेने से मना कर दिया। ऐसे में यमराज थाने में मालखाने में ही बंद है। मामला लहार थाना क्षेत्र का है। यहाँ 21 जनवरी की रात चोर भाटनताल स्थित नवग्रह मंदिर से शनिदेव की मूर्ति उखाड़ कर ले गए थे। पुलिस ने एक मूर्ति 2 फरवरी को बरामद की। पुलिस इसे बरामद करने के नाम पर अपनी फीट थपथपा ही रही थी, लेकिन मूर्ति यमराज की निकली तो अब खूब किरकिरी हो रही है। इसके बाद लहार एसडीओपी अवनीश बंसल ने मंदिर ट्रस्ट के साथ बैठक की, लेकिन ट्रस्ट ने यह मूर्ति नहीं ली। शनिदेव की मूर्ति चोरी होने से श्रद्धालुओं में भारी आक्रोश है। उन्होंने बीते दिनों बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा को ज्ञापन देकर पूरे मामले से अवगत कराया था। वीडी शर्मा ने लहार पुलिस को इस घटना को गंभीरता से लिए जाने के निर्देश दिए थे। इसके बाद पुलिस हरकत में आई है। उसे रौन थाना क्षेत्र के गढ़ी जैतपुरा गांव में मूर्ति मिली। पुलिस ने मूर्ति को थाने में लाकर मालखाने में बंद कर दिया। स्थानीय लोगों का कहना है कि मूर्ति के एक हाथ दंड और दूसरे हाथ में पास है। यह भैंसे पर सवार हैं और न्याय के देवता शनिदेव के भैंसे पर सवार होने का किसी भी धार्मिक ग्रंथ में उल्लेख नहीं है।